Hi everyone, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? मैं हूँ पूजा। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला मेकअप लुक। ये मैंने क्रिएट किया है फॉर सरस्वती पूजा। वैलेंटाइंस डे के एक दिन बाद ही सरस्वती पूजा है, इसीलिए मैंने ये वाला मेकअप लुक क्रिएट किया है। ये मैंने एक साड़ी के साथ इसे मेकअप को वेयर किया है। आप देख सकते हो कि कैसा लग रहा है। बहुत ज़्यादा हेवी कोई भी मेकअप नहीं है, बहुत ज़्यादा नॉर्मल मेकअप मैंने किया है। और मैंने ये वाला मेकअप लुक किया है डे टाइम के लिए, लेकिन आप चाहो तो इसे नाइट टाइम के लिए भी क्रिएट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और अगर मेरा वीडियो आप सबको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को कर देना एक लाइक और शेयर कर देना सबके साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो मैं फ़र्स्ट जो करने वाली हूँ वो है टोनर अप्लाई करना, और इसके लिए मैंने यूज़ किया है एल्प्स गुडनेस का रोज़ टोनर। ये टोनर बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक टोनर है। इसके बाद मैं अपने लिप्स को हाइड्रेट कर लूँगी और इसके लिए मैंने यूज़ किया है एन वाई बे का लिप बाम। इसके बाद मैंने अपने स्किन को हाइड्रेट कर लिया है और इसके लिए मैंने यूज़ किया है गुड वाइब्स का रास्पबेरी पिपरमेंट का फेस क्रीम। ये फेस क्रीम भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, लाइट वेट है, समर टाइम के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा एक अच्छा रिफ्रेशमेंट देता है फेस को, इसीलिए मैं इसे अच्छी तरह से यूज़ कर लूँगी अपने फेस पे। देन मैं यूज़ करने वाली हूँ सनस्क्रीन, और ये है लोटस का सेफ सन सनस्क्रीन जेल, और ये एक मैट फार्मूला के साथ आता है। अभी ऑलमोस्ट गर्मी आ चुकी है, इसीलिए मैं एक सनस्क्रीन इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये मैट सनस्क्रीन है जिसकी वजह से अगर बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो स्किन ऑयली भी नहीं होगी, इसीलिए मैं अच्छी तरह से इस सनस्क्रीन को अप्लाई कर लूँगी। देन हम अप्लाई कर लेंगे प्राइमर, और मेरे पास है यहाँ पर एन वाई बे का प्राइमर। ये प्राइमर बहुत ही ज़्यादा एक अच्छा प्राइमर है, ये फेस को बहुत ज़्यादा स्मूथ कर देता है और इसकी हेल्प से जो फाउंडेशन और कंसीलर होता है बहुत ही अच्छी तरह से फेस पे अप्लाई हो जाता है। तो इसकी वजह से मैं अच्छी तरह से प्राइमर को अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद हम अप्लाई करेंगे लैक्मे का nine to five C C cream. मैं यहाँ पर कोई भी फाउंडेशन यूज़ नहीं कर रही, आप चाहो तो कोई भी एक फाउंडेशन यूज़ कर सकते हो। अभी डे टाइम है इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा मेकअप नहीं करना चाहती, इसीलिए मैंने सीसी क्रीम इस्तेमाल किया है और इसे मैं अप्लाई कर लूँगी अपने ब्यूटी स्पंज की हेल्प से।
इसके बाद हम अप्लाई करेंगे कंसीलर और कंसीलर के लिए मैंने यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का कंसीलर। ये कंसीलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक कंसीलर है, अफोर्डेबल रेंज में मिल जाता है और इसका फार्मूला, इसका काम बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस कंसीलर को मैं अपने अंडर आई, आईलिड, अपने फोरहेड पे, नोज़ पे और चिन पे और थोड़ा बहुत माउथ के अराउंड में इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर लूँगी और इसे अपनी ब्यूटी स्पंज की हेल्प से अच्छी तरह से ब्लेंड कर दूँगी। कंसीलर को अच्छी तरह से ब्लेंड करने के बाद मैं इसे सेट कर दूँगी कॉम्पैक्ट पाउडर की हेल्प से और इसके लिए मैंने यूज़ किया है एन वाई बे का 40 S P F compact powder. ये कॉम्पैक्ट पाउडर बहुत ज़्यादा अच्छा है और इसमें 40 एस पी एफ दिया गया है, जिसकी वजह से हमें सन प्रोटेक्शन मिल जाती है। और इसके अलावा भी जो ये करता है वो है कि ये फेस को बिल्कुल ड्राई नहीं करता, जिसकी वजह से मुझे इसे यूज़ करना बहुत ज़्यादा पसंद है। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आई मेकअप और आई मेकअप बहुत ही ज़्यादा इजी और बहुत ही ज़्यादा बेसिक होने वाला है और आप चाहो तो इसे बहुत ही ज़्यादा आसानी से कर सकते हो। मैंने सिंपली एक ऑरेंजी ब्राउन शेड को पिक किया है और इसे मैंने प्लेस कर दिया है अपने क्रीज एरिया पे और इसे मैं अच्छी तरह से ब्लेंड कर दूंगी। और इसके बाद मैं अपने आउटर कॉर्नर पे भी सेम आई कलर को अच्छी तरह से प्लेस कर दूंगी और उसके बाद एक फ्लफ़ी ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से इसे मैं अच्छी तरह से ब्लेंड कर दूंगी। इसके बाद एक ऑरेंज शेड को मैं पिक कर लूँगी अपने ब्रश की हेल्प से और उसके बाद मैं इसे क्रीज एरिया के नीचे अच्छी तरह से प्लेस करके इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर दूँगी ब्रश की हेल्प से। इसके बाद एक ऑरेंजी गोल्डन शिमरी शेड को मैं पिक कर लूँगी अपने फिंगर की हेल्प से और इसे मैं पूरे अपने आईलिड पे प्लेस कर दूँगी अपनी फिंगर की हेल्प से ही और इसके बाद मैं एक ब्रश की हेल्प से इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर दूँगी। सो, यहाँ पर ही हमारा जो आई शेडो का जो काम होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं आईलाइनर को अप्लाई करना और इसके लिए मैंने जेल आईलाइनर को चूज़ किया है। ये मेरा म्यूज़िक फ्लावर का जेल आईलाइनर है और इसका जो शेड है वो ब्लैक है। इसे मैं अच्छी तरह से एक विंग आईलाइनर क्रिएट कर लूँगी और बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक नहीं, बहुत ज़्यादा बेसिक में एक विंग आईलाइनर क्रिएट कर लूँगी और उसके बाद हम बाकी का मेकअप कंप्लीट कर लेंगे। अभी हम कर रहे हैं अपने लोअर लैश लाइन को स्मच और इसके लिए मैंने ऑरेंज और ब्राउन कलर को चूज़ किया है और इन दोनों कलर को मिक्स करके मैं अपने लोअर लैश लाइन को स्मच कर लूँगी। देन मैं अपने आईब्राउज को कर लूँगी फिल।
इसके बाद मैं स्टार्ट करूँगी अपने फेस को कॉन्टोर करना। उसके लिए मैंने यूज़ किया है सिवाना कलर्स का ब्लश पैलेट और उसमें जो ब्राउन्जर पाउडर है उसे मैं एज अ कॉन्टोर यूज़ करूँगी यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं अपने नोज़ को भी थोड़ा बहुत कॉन्टोर कर लूँगी। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे ब्लश अप्लाई करना और ब्लश के लिए मैंने यूज़ किया है सिवाना कलर्स का ब्लश पैलेट और इसमें से जो पिंक कलर है उसे मैं अच्छी तरह से अपने चीक्स पे अप्लाई कर लूँगी और उसके साथ थोड़ा बहुत चिन पे और नोज़ पे। और मुझे ब्लश अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं थोड़ा सा हैवी ब्लश अप्लाई करूँगी। अभी हम स्टार्ट करेंगे हाइलाइटर अप्लाई करना और उसके लिए मैंने मिस रोज़ का हाइलाइटर यूज़ किया है और ये जो है वो एक पिंक शीन देता है और उसे मैं अच्छी तरह से अपने चिक बोन्स पे, अपने नोज़ पे, अपने चिन पे और फोरहेड पे अच्छी तरह से अप्लाई कर लूँगी। और उसके बाद एक छोटा सा ब्रश लेके मैं उसे अपने ब्राउ बोन पे भी अच्छी तरह से इस हाइलाइटर को अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद मैं अपने पूरे फेस को सेट कर लूँगी सेटिंग स्प्रे की हेल्प से और उसके लिए मैंने यूज़ किया है यहाँ पर स्विस ब्यूटी का सेटिंग स्प्रे। ये बहुत ही अच्छा एक सेटिंग स्प्रे है, ये अफोर्डेबल रेंज में आपको ऑनलाइन ऑफलाइन सब जगह मिल जाएगा। अभी मैं अपने वाटर लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ गोल्डन कलर का आई पेंसिल और ये है एन वाई बे का आई पेंसिल। अभी हम अप्लाई कर रहे हैं लिपस्टिक और लिपस्टिक के लिए मैंने पहले जो शेड इस्तेमाल किया है वो है ग्लैम 21 का एक शेड और इसका जो शेड नेम है मुझे नहीं पता। ये थोड़ा सा ब्राइट एक पिंकिश रेड कलर का शेड है और उसके ऊपर मैं एक और शेड अप्लाई कर लूँगी। अभी मैं जो शेड अप्लाई करने वाली हूँ ये है एन वाई बे का लिप क्रेयॉन और इसका जो शेड नेम है वो मैं डिस्क्रिप्शन पे मेंशन कर दूँगी। और ये भी थोड़ा बहुत पिंकिश रेड कलर में है और थोड़ा न्यूड अंडरटोन में है। तो लास्ट में हम अप्लाई करने वाले हैं मस्कारा और मस्कारा के लिए मैंने यूज़ किया है मेबलिन का हाइपर कर्ल वाटरप्रूफ मस्कारा। ये मस्कारा वाटरप्रूफ है, स्मच प्रूफ है, इसलिए मैं इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर लूँगी। So guys this is my final makeup look for Saraswati Puja. So guys अगर मेरा ये वाला वीडियो आप सबको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को कर देना एक लाइक और शेयर कर देना सबके साथ। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय।